बिस्मिल्ला रह्मान ररहीम वेलकम टो इटीफर सुलूशन सीशॉप डॉटनेट प्रोगर्मिंग टॉटोरियल सीरीज में मैं एक मुर्था फिर आप साबको खुश्रमदीद कहता हूँ आज के इस वीडियो में आपको फंक्शन के बारे में बताऊंगा ऐसे फंक्शन जो वैल्यू रेटर्न करते हैं पिछले दो वीडियो में सबसे पहले हमने simple functions बनाये थे, उनका syntax पर है देखा था कि उन्हें कैसे define करते हैं, declare करते हैं, उनकी initialization कैसे होती है, call कैसे करते हैं, उसके बाद next वीडियो में मैंने आपको बताया, ऐसे functions जिन में हम लोग parameters use करते हैं, यानि कि ऐसे functions जिनको अपना code execute करने के लिए बाहर से कोई values की ज़रूरत होती है, in the form of parameters, that parameters कुछ भी हो सकते हैं, वो जैसे के integer type के हो सकते हैं, किसी भी किसम के variables हो सकते हैं, controls हो सकते हैं, controls जैसे के picture box है, combo box है, data grid view है, मैंने आपको बताया था कि यह बहुत ज़दा use होंगे, अगे चल के हमने project में इनको ज़दा use करना है, इसलिए आप इनको different तरीके से experiment कर लें, मैंने वीडियों बता चुक हूँ, आज भी हम लोग बहुत important function को पढ़ेंगे, यह भी mostly use होता है, और बहुत ज़दा use होता है, बलके, चुके इसके आगे चल के आपको पता चले कितने फाइदे हैं, तो वो function जो value return करते हैं, उनके बारे में हम लोग अभी पढ़ेंगे, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये, एक मैंने एक variable declare किया, integer result, अब instead of कि मैं इसके लिए पूरा function लिख हूँ यहीं पे, sum करूँ properly और फिर एक value इसको दूँ, एक तरीका तो यह है कि यहाँ पे मैं calculation perform करूँ, और यहीं पे मैं इसे print करवा दूँ, लेकिन suppose हमारे पास एक function है, जिसमें already 50 lines of code है, या फिर 30 lines of code है, और हमने जो task perform करवाना है, उसका काम है value return करना integer type की, after 20 और 30 lines of execution के बाद, वो हमें एक value return करवाएगा, तो आपका already अगर function ने 30 lines hold कि हूई है, तो जब उसमें 25 या 30 और ड use करने पड़ते हैं, तो हम लोग बजाएं इसके के यहीं पे सारा code define करें, हम लोग इस तरह करते हैं के integer result get value, get value का एक function हमने define किया है, जो हमने return करेगा integer type की value है, वो store होगी जाके result में, then हम लोग उस result को message box में print करवा देंगे ताकि आपको पता सले, according to that scenario के उसे अपने count पर use करना, यह depend करता है, आपकी अपनी condition पर, लेकिन यहाँ पर simple example है, तो इसलिए यह जो get value का function है, यह कोई ना कोई value return करेगा, जो होगी integer type की, और वो आके store होगी result variable में, और नीचे मैंने इस function को define किया, private int, यह int आपको नज़र आ रहा है, पिछले कुछ वीडियो से हम लोग private wide use करते, wide means ऐसा function जो कोई भी value return नहीं करता, आगे मैंने यहाँ पर integer लिखा, तो इसका मतलब है कि यह function return करेगा, integer type की value, और function का वो ही ना, अब मैंने अपना जितना भी line of code होगा न, वो यहाँ पर in braces के अंदर लिखना है, और finally मुझे जो statement return करवानी है, वो लिख तूँग तो मैंने दो variable बनाया, उनमें value store की, और return करवा दिया, a plus b को, अब instead of this में अगर यह सारा code इतर लिखो तो फिर बहुत ज़द है, मसला बन सकता है, क्योंकि यह example है, तो इसमें नहीं मसला बनेगा, चुकि तीन lines है total, लेकिन जब real world development कर रहे होते हैं, तो फिर आपको बहुत फंक्शन्स यूज़ करने पड़ते हैं, आप return type functions में external parameters भी दे सकते हैं, यानि कि यहां से मैं कोई दो parameter पास करूँ, get value में, वो इधर आके get value में, उस space पे वो condition वगार execution हो, और फिर finally हम return करूँ है result को, तो अब इनके साथ parameters भी use कर सकते हैं, तो आईए चलिए, start करते हैं, प्रजेक्ट बनाते हैं, फिर आपको पता चलेगा कि नहीं कैसे use कर, open करते हैं हम अपना visual studio, मैं इसमें कुछ controls आड़ करता हूँ, एक button control आड़ करूँगा, एक label, और then finally एक text box, मैं इसको देदेता हूँ, first number, then इसी को copy करता हूँ, यह हमारा होगा, second number, और then finally इन दोनों का क्या होगा, sum, simple example है, हम लोग यह काम पहले कर चुके हैं, काफी मरतवा different तरीके से, लेकिन मैं इसे return type parameters के जरीए, करके आपको चेक करवाना चाहता हूँ, इसका नाम होगा, sum, और इसका code name होगा, btn, sum, that's it, यह होगा, txt first number, then txt second number, then txt sum, और मैं इसको double click करता हूँ, यह event generate करेगा, सबसे पहले, चुके मैंने वहाँ पर example दी थी, simple तो मैं यहाँ पर parameter वाली भी show करतेता हूँ, मैं एक function मनाता हूँ, private integer, जिसने return करना integer, get value, और उसमें दो variable होंगे, integer a, और integer b, simple as that, और यह करेगा, return a plus b, यह, और मैं यहाँ पर लिखता हूँ, integer x is equal to convert.to int32, यह value आएगी txt first number.text से, और फिर integer y, इसकी value आएगी convert.to int32, txt second number.text से, यह example में इसले कर रहा हूँ, तो क्या आपको पता चले हैं कि हम लोग यह काम को different तरीके से कर सकते हैं, और साथ-साथ यह आपको function return type का तो मैंने बता दिया था, इसके साथ मैंने parameter भी use कर दिया था, यह भी आपको पता चले कि कैसे use करने हैं, मैं लिख तो integer sum is equal to get value, और इसमें मैं पास करूँगा x और फिर y, that's it. यह जो x और y की value मेरे पास हाएगी, वो मैंने यहाँ पर pass कर देनी हैं, और इस function ने मुझे इन दोनों को calculate करके return करना है, integer type जो के value होगी sum में, then finally मैं करूँगा txt sum.text is equal to sum.to string, simple as that. यह हमने दो variable लिए, उन्हें हमने get value में पास किया, और sum की value में उनका यह sum return करवाया, और इसी sum को फिर मैंने txt sum.text में show करूँगा अगर dot to string कर दिया, तो run करते हैं, इस program को check करते हैं, first number में देता हूँ 10, second number देता हूँ 20, then sum पे click करता हूँ, तो अब देखें, 30 मुझे इस function ने calculate करके return करूआ है, जो मैंने इस text box में store करवा दिया, अब मैं quickly इस code को comment out करता हूँ, मैं एक आपको example बोल की भी दे देता हूँ, चुकिक if condition हम लोग पाढ़ चुकि हैं, मैं तो उसे भी use करते हैं, इसको मैं थोड़ा सा change कर देता हूँ, check, text box is empty, यह check करेगा, इन दोनों को हमने ignore करना है, चुकि हम लोग नहीं use करने वाले, हम लोग सिर्फ चेक करेंगे, कि first number क्या empty है क्या नहीं, उसी से आप बाक्यू को भी use कर सकते हैं, यह, तो मैं double click करता हूँ इस पर, और मैं यहाँ पर लिखता हूँ, bowl is empty is equal to, check is text box empty, यह मैंने एक function generate किया, अब मैं यहाँ पर वो text box भी pause कर देता हूँ, txt first number dot text, अब मैं इसे यहाँ पर generate करता हूँ, यहाँ पर लेकिया है एक cursor को, तो इसे generate करते हैं, यह, अब मैं लेकता हूँ, if text यह वाला variable, वो जो value आएगी वो इसमें store होगी, if text is equal to string dot empty, then return false, else return true, अगर यह condition हमारी, यह empty text box तो कहा, return करो false, नहीं तो, अगर empty नहीं है, तो कहा, return करो true, और, इधर if condition लगाता हूँ, बलके मैं इसी के साथ लगा लेता हूँ, इसी if के साथ लगा लेता हूँ, कि अगर वो empty हो, तो क्या message box show करो, message box dot show, text box is empty, simple as that, start करते हैं, मैं अभी कुछ भी नहीं लिखता, तो देखे हो, कहा रहा है, text box is empty, अब मैंने bool को use किया, और उसे return करोई, उसकी value कहां से, यहां पे, इस empty की value क्यों होगी, false, अब मैं इसमें कुछ लिखता हूँ, अब चेक करता हूँ, तो आप देख रहे हैं, कुछ भी message box नहीं हो रहा है, क्योंकि value अभी, इस empty की value true है, अब यहां पे भी if condition लगा रहे हैं, आगे हमने चलके data entry, validation वगरा पढ़नी है, तो वो इसी तरह इन functions की जिरीए हम लोग करेंगे, तो उमीद है आपने return type function से बहुत कुछ ही का होगा, मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, लाफिज असलाम लेकुम,